तिब्बत निर्वासित सरकार के रास्त्रपति डॉक्टर लोपसंग सांगे ने कहा कि जो चीन कहे पहले उसकी पड़ डाल कर लें फिर उस पर विश्वास करें जो तिब्बत में हुआ अब भारत और भारत की सीमा में हो रहा है डॉक्टर सांगे ने कहा कि भारत के सैनिक जो शहीद हुए हैं उनके पृति हम संबेदनाई बेट करती हैं तथा चीनी सैनिकों ने जो हिंसा की है उसका हम विरोध करते हैं पहले चीन ने तिब्बत पर कबजा किया चीन कहता तो अहिंसा की बाते हैं लेकिन उस पर अमल नही नहीं किया है और मुझे विश्वास है कि भारत की निती ऐसी ही रहेगी तिबबत को लेकर डॉक्टर संगे ने कहा कि अमेरिकी संसत का भी कहना है कि तिबबत में मानवा दिकार और धार्मिक सुतंत्रता नहीं है जो बहां दी जानी चाहिए अमेरिका तिबबत का स्पोर्ट क कबजा किया है इसके बाद अब चीन पांच उंगलियों यानि लिदाख, नेपाल, भुटान, सिक्क्यम और अरुनाचल के पीछे लगा हुआ है इन सब के बीच हिमाचल भी है 3488 किलोमीटर की सीमा पहले भारत और तिबबत के बीच में थी आज चीन उस सीमा में भी अधिकार है ते तब भारत को इसके लिए तियार रहना होगा देखे जितने भी हमारे बारती जवान को शहीत हो गया हम तो उन फैमिलीज को कॉंडॉलेंस कहते हैं और चीन का सेनिक ने जो हिंसा किया उसको हम विरूत करते हैं एक बात है कि अब उनको देखो हमारा हमें ति कहते हैं हम आई इंसा को मानते हैं मगर करते हैं हिंसा तो भारत को होशयार से रहना चाहिए जो चीन कहेंगे उसको जांच करना चाहिए उसके बाद सिर्फ बिश्वाश करना चाहिए कि जो तिबत में हुआ अब भारत और भारत के सिमा में हो रहा है जो तिबत के बारे में मेरेका का पारलिमेंट है वहां कॉंग्रेस है वहां पे बहुत चर्चा चल रहा है और मेरेका के सरकार ने भी ऐसे रिपोर्ट निकाला हुआ है वहां कहां है कि तिबत में हमारा मानव अधिकार जो है वहां नहीं है उनको देना चाहिए हमारा religious freedom जो है उनको भी देना चाहिए यह सब कहें के मैरेका सपोर्ट कर रहा है और भारत को भी जरूर सपोर्ट करेंगे पहले भी किया हुए आज भी करेंगे क्योंकि मैरेका है जपैन है आस्ट्रेलिया है और भारत चार मिलके एक उनका मीटिंग उनको कहते हैं क्वाड ऐ संबंद के बडावर्त को सपोर्ट कर रहा है और अमेरिका का रस्टेपरती ने भी वो सीमा के उपर कहा है की उनको भारत को सपोर्ट है के चुका है आजए देखो परंपरावण डाले लामिजी हम लोग सब आहमसा घुश्वास करते हैं बढमसा प्हालन करते हैं हम यही प सोच है विस्तावारती का निती है उनका देश जो है अभी पहले तिबत कबजा कर लिए शिंचंग वो मंगोलिया मंचूरिया कबजा कर लिए उसके बाद आप हम कहते हैं तिबत एक हतेली है और पांच उनली के पीछे लगना चाहिए तिबत कबजा करने के बाद लदाख है नेपाल है बुठान है सिकीम है अर नचले ये पांच उनली के पीछे लगे हुआ है और इसके बीच में हिमाचल भी है क्योंकि 3488 किलो मिटर के जो सीमा है पहले भारत और तिबत के बीच में सीमा हुआ है था पहले आजकल आप जो वो सीमा में गुस्पेट कर रहा है हिमाचल भी है वो हिमाचल को भी होशार रहना चाहिए वो तो ऐसे करते रहेंगे तो भारत को भी अपने राइट डिफेंट अपने भारत देश को शुरक्षा रखने के लिए जो डिफेंट करना है वो तो करना चाहिए अगर आज तक तो भारत ने किसी देश के उपर हामल तो नहीं किया है यह हम मैं बिश्वास करता हूँ कि बारत का नीती ऐसे ही रहेंगे